और ये पिग अभी हटने का नाम भी नहीं ले रहा यहाँ से। एक सेकंड, हटेगा या नहीं हटेगा पता, हटेगा नहीं हटेगा। Welcome है ranch simulator के एक और एपिसोड में। और अभी अपने रैंच पे काफ़ी सारे एनिमल्स हो चुके हैं, क्योंकि बीस तो मैं काउस ले आया था लास्ट एपिसोड में, और pigs भी काफ़ी सारे हो गए हैं। और इधर तो यहाँ पे आके तो गेम काफ़ी ज़्यादा लैग कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे मुर्गे मुर्गे काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। तो मुझे अब इनमें से कुछ को जो है यहाँ से जो है हटाना पड़ेगा। और इनका अभी भी रोमांस चालू है। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं, इतने सारे मुर्गे मुर्गियाँ हैं यहाँ पे। यहाँ पे तो गेम काफ़ी ज़्यादा लैग कर रहा है वैसे। तो इनको रोकने का एक ही तरीका है कि मैं अभी फ़िलहाल यहाँ से जो है इनका खाने का और पानी का ये हटा दूँ, तो ये अपने आप ही इनका काम तमाम हो जाएगा और मैं फिर इन्हें जाके सेल कराऊंगा, क्योंकि अभी इनकी वजह से काफ़ी ज़्यादा गेम लैग हो रहा है। यहाँ पे तो गेम जो है काफ़ी ज़्यादा लैग कर रहा है। और अभी कुछ pigs को सेल करने का टाइम भी आ गया है। और मैंने इनका खाने और पानी का इसलिए तोड़ा है, वैसे तो मैं इनकी सप्लाई यहाँ से रोक सकता था, बट अभी मुझे कुछ pigs को जो है यहाँ पे बड़ा करना है, क्योंकि काफ़ी सारे pigs छोटे छोटे हैं, ये जब बड़े हो जाएंगे मैं इनको तभी सेल करके आऊँगा। तो अभी अगर मैं यहाँ पे सप्लाई रोक तो ये वाले pigs भी मर जाते हैं, और इन pigs को मरने के बाद यहाँ से अगर उठाना हो तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम हो जाता है। और ये pigs जो है जो बड़े बड़े हो गए हैं तो बाहर भी निकलना शुरू कर दिया इन्होंने। तो अभी जितने जितने बड़े पिग हैं इन सबको मैं जाके सेल करके आता हूँ। तो अभी इसके लिए मेरे को ट्रक ही चाहिए होगा। और इस हिरन को मैंने लास्ट टाइम जो है छोड़ दिया था तो कि ये यहाँ पे नहीं आएगा, बट ये हिरन यहाँ से बाज नहीं आ रहा है, तो ये फालतू में यहाँ ही घूमता रहता है। एक मिनट, तो एक बार इसको डरा के भगा देता हूँ मैं यहाँ से, कि मैं इसको मारने वाला तो हूँ नहीं, क्योंकि इसको मार के कोई फ़ायदा है नहीं। चल भाग। मैं एक बार ट्रक ले आऊँ यहाँ से, ट्रक लगा लूँ। और फिर अभी आज भी जो है पाँच छः पिग या आठ पिग जितने भी होते हैं, जितने बड़े बड़े पिग मुझे मिलेंगे मैं सबको सेल कराऊंगा, चाहे बारह हो चाहे कितने ही हो। तो एक मिनट देखते हैं कितने बड़े बड़े पिग हैं। तो एक तो यही सही ले लेता हूँ। तो ये मैंने आठ पिग लोड कर लिए हैं, चार को यहाँ स्किन कर लिया और चार ये बचे हुए हैं, इनको मैं वहीं पे जाके स्किन कर लूँगा, मतलब जनरल स्टोर पे। और अभी मैं जनरल स्टोर पे जाके इनको सेल करके आऊँगा, या फिर पहले मैं रेस्टोरेंट पे देख लूँगा मल्टीप्लाई मिल जाए तो। एक मिनट पहले गेट लगा लेता हूँ, पीछे का सारा जो पोक है जितना मैंने स्किन कर रखा है सारा गिर जाएगा, तो गेट लगा लेता हूँ। और बाकी अभी मैं इन pigs को सेल इसलिए करके आ रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी थोड़ा सा बैलेंस की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि मुझे अभी परचेज करके लेके आने हैं काफ़ी सारे वुड प्लैंक्स। और वुड प्लैंक्स मुझे परचेज करने हैं एक नया cow barn बनाने के लिए, क्योंकि मैं अभी एक नया custom cow barn बनाने वाला हूँ। उस custom cow barn का काम मैं अभी स्टार्ट करने वाला हूँ। तो अभी उस custom cow barn के लिए मुझे फ़िलहाल तो प्लैंक्स की रिक्वायरमेंट है, तो प्लैंक्स परचेज करके लेके आने हैं। तो एक मिनट मैं इस ट्रक को जो है सही से करके लगा लूँ यहाँ पे, और इस बार एक बारी में लग गया। थोड़ा थोड़ा पीछे करके लगाता हूँ। और अभी जो है बाकी चार pigs जो है उनको भी स्किन कर लेता हूँ मैं।
अभी बीफ पे मल्टीप्लायर है, चिकन पे है, चिकन मल्टीप्लायर नहीं है, रिक्वायर्ड में है। ओके तो चिकन पे भी मतलब इन तीनों आइटम से मल्टीप्लायर है, बीफ सॉसेज पे, चिकन पे और बीफ पे। तो चिकन भी अपने रेडी होने वाले ही हैं वैसे। पॉक के मुझे चार हज़ार डॉलर से ज़्यादा मिल गए। तो अभी फ़िलहाल के लिए मेरे पास छः हज़ार पाँच सौ डॉलर हो गए हैं, जिसमें अभी काफ़ी सारे प्लैंक्स आ जाएंगे। अभी देख लूँ यहाँ पे कुछ पोक रह ना गया हो। हाँ कुछ पोक रह गया जो इस मार्किंग से आगे है ट्रक में, वो रह गया। तो थोड़ा मैं ट्रक को पीछे कर लेता हूँ। ठीक है, अब इसको भी अंदर जाके सेल कर देता हूँ एक बार मैं। तीन सौ नब्बे डॉलर इसके मिल गए। तो अभी मैं कुछ प्लैंक्स पहले परचेज कर लेता हूँ हार्डवेयर स्टोर से ना, और इस ट्रक में एक चलता हूँ क्योंकि अभी थोड़ी प्लैंक्स ही चाहिए, थोड़ी प्लैंक्स मेरे पास है। तो अभी जो बेसिक फाउंडेशन का काम है वो पूरा हो जाएगा। अभी चल के अंदर से ले लेता हूँ, पचास प्लैंक के सेट ले लेता हूँ, पचास काफ़ी होंगे वैसे। तो पचास मेरे को कॉस्ट करेंगे, देखते हैं कितना कॉस्ट करेंगे। तो पचास आ गए सोलह सौ डॉलर के, और अभी के लिए पचास काफ़ी है। तो मैं भी इन पचास को पहले ट्रक में लोड कर लूँ अभी।
Seven hours later.
तो ये फिफ्टी जो प्लैंक के सेट थे मैंने ट्रक में लोड कर लिया, और वैसे मैंने ट्रक देखा है कि ट्रक में लोड करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है प्लैंक्स को, और सबसे ज़्यादा आसान होता है बड़े वाले ट्रेलर में। मैं हमेशा बड़े वाले ट्रेलर लेके आता हूँ, बट अभी मैं इस ट्रक में pigs को लेके आया था रेस्टोरेंट पे, तो मैं सोचा इसी में लोड कर लेता हूँ। बट इसमें लोड करने में काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी होती है प्लैंक्स को। तो प्लैंक्स के लिए सबसे बेस्ट है कि या तो छोटे वाला ट्रेलर लेके आओ, कम प्लैंक्स हैं, और अगर ज़्यादा प्लैंक्स है तो बड़े वाला ट्रेलर लेके आओ। तो मैं अभी रैंच पे पहुंच गया हूँ, और रैंच पे आते ही गेम फिर से लैग करने लग गया। उधर हार्डवेयर स्टोर पे और रेस्टोरेंट पे था, फिर लैग नहीं कर रहा था। तो अभी जब तक ये वाले चिकन्स वगैरह यहाँ पे हैं तब तक ये गेम लैग करता रहेगा। और ये एक पिग फिर और बाहर निकल आया और ये बाहर घूम रहा है। और ये पिग जब ज़्यादा बड़े होते हैं तब ये इजीली बाहर निकल जाते हैं यहाँ से। मैंने देखा है कि ये pigs इस रैंप पे चढ़ के भी यहाँ से ही बाहर निकल जाते हैं। तो अभी मैं चल के पहले अपने cow barn का काम स्टार्ट कर दूँ। वो मैं नए वाला cow barn बनाने वाला हूँ इधर यहाँ पे राइट साइड में। तो इधर यहाँ पे रहने वाला है अपना नए वाला cow barn, और पहले मैं उसके लिए भी फाउंडेशन लगा लेता हूँ। तो ये थोड़ा नीचे करके लगाता हूँ मैं। तो यहाँ पे मैं अभी तो ये काफ़ी बड़ा रहने वाला है वैसे, बट अभी मैं थोड़ा सा इसको एक बार बेसिक फाउंडेशन की बना लूँ, उसके बाद मैं इसको एक्सटेंड कर लूँगा। और मुझे ये बनाना है अभी बीस काउस के लिए, क्योंकि बीस काउस मेरे पास हैं और मैं बीस काउस के लिए इसे बना रहा हूँ। और जब मुझे लगेगा कि अब मैं और काउस परचेज़ करनी है तो मैं इसे और बाद में एक्सटेंड कर लूँगा। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको दिखाता हूँ कि मैं कैसा बनाने वाला हूँ। तो अभी ये तो हो गई बेसिक फाउंडेशन, पहले मैं इसे एक बार रेडी कर लूँ।
और अभी जब यहाँ पे पहले एक custom cow barn था, वो भी काफ़ी सही था और मेरे को, मैंने उस cow barn को तोड़ दिया था क्योंकि उस टाइम काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बिल्डिंग हो गई थी और काफ़ी सारे एनिमल्स भी हो गए तो गेम काफ़ी ज़्यादा लैग कर रहा था। और इस गेम का यही इशू है कि जब ज़्यादा एनिमल्स हो जाते हैं, ज़्यादा बिल्डिंग आती है तो गेम लैग करने लगता है। मे बी ये चीज़ बाद में सॉल्व हो जाए बट अभी तक तो सॉल्व नहीं हुई है। बट अभी मैं जब इतनी सारी काउस लेके आया हूँ और तो मुझे लग रहा है कि उन वाली काउस को वहाँ पे मैनेज करना थोड़ा मुश्किल है उस वाले बाँध के अंदर, क्योंकि उसमें मैं या तो बाँध सेल्स ही बना सकता हूँ बट बाँध सेल्स में इशू ये है कि पूरा जो है मैं cow को या पिग को जिसको भी रखो वो पूरा बंद हो जाता है। तो वो मेरे को ठीक नहीं लगता कि पूरे किसी भी को मतलब cow को पूरा बंद करना, वो एक तरह से मतलब वो उसमें कोई भी ऐसा विजिबिलिटी नहीं रहती। तो यहाँ पे जो मैं बना रहा हूँ उसको मैं पूरा ओपन टाइप बनाऊँगा मतलब छत भी होगी और सब कुछ होगा, बट ये होगा कि वो ओपन होगा चारों तरफ़ से, तो जिसमें जो भी cow वगैरह मैं रखूँगा तो वो खुले में रह सकती हैं, तो बंद में रहने की ज़रूरत नहीं है। और अब भी मैं यहाँ पे पहले थोड़ा सा और ये उतार लूँ वुड प्लैंक्स और इधर का भी रेडी कर दूँ ये, और उसके बाद मैं दिखाता हूँ कि मैंने क्या प्लान किया है। और मैक्सिमम सारा ओपन टाइप ही रहने वाला है, मतलब हर एनिमल को पूरा ओपन रहेगा और इजी एक्सेस भी रहेगा हर एनिमल तक पहुँचने के लिए। तो अभी ये फाउंडेशन का जो प्लेटफॉर्म था ये तो बन गया है, और अब मैं दिखाता हूँ कि मैं क्या करने वाला हूँ। मैं यहाँ पे पहले तो लगाने वाला हूँ हाफ वॉल सेपरेट करने के लिए, तो मैं इसे हाफ वॉल से अलग अलग सेपरेट करके एक एक ब्लॉक बनाऊंगा और एक ब्लॉक में एक cow रहेगी।
24 hours later.
तो ये कुछ इस तरीके का रहने वाला है। और यहाँ पे एक साइड पे पांच पांच काउस आने वाली हैं, तो यहाँ पे ये वन टू थ्री फोर और फाइव, फाइव काउस ऐसे जाएंगी, और ऐसे फाइव यहाँ पे टेन और फाइव यहाँ पे फिफ्टीन और फाइव यहाँ पे ट्वेंटी, तो ट्वेंटी काउस आ जाएंगी। बाकी इसकी रूफ मैं तैयार करूँगा प्रॉपर, रूफ मतलब पूरा फुली कवर्ड होगा और इसकी रूफ यहाँ पे स्लॉपिंग वाली होगी। और रूफ का काम मैं बाद में करूँगा, पहले मैं नीचे यहाँ काम कंप्लीट करूँगा। और अभी जो है कि एक एक अलग से मैंने ब्लॉक्स बना दिए हैं एक एक cow के लिए। और अभी इस वाले को मैं ज़रा हाफ वॉल लगा के कंप्लीट भी कर दूँ यहाँ पे, तो इधर से मैंने हाफ वॉल लगा के बंद करूँगा क्योंकि इनकी एंट्री ऑन साइड से है। तो ये इधर के ब्लॉक हो गए, और सेम मैं ऐसे कर देता हूँ यहाँ पे इस साइड। तो ये हो गए तीन, ये चार, और एक मुझे लगाना है यहाँ पे और एक यहाँ पे, तो ये हो गए पाँच। इन वालों की एंट्री यहाँ से होएगी और सीधा सामने, और इन दोनों की एंट्री यहाँ से बीच में होएगी। और यहाँ पे मैं बना देता हूँ रैंप, तो रैंप यहाँ पे बना देता हूँ मैं वुड फाउंडेशन रैंप ये वाला। एक रैंप यहाँ पे आ जाएगा, एक रैंप यहाँ पे आ जाएगा और एक रैंप यहाँ पे आ जाएगा। तो अभी फ़िलहाल तो मैं जितने भी प्लैंक्स हैं इनसे जो है जितनी बाउंड्री हो पाती है ये कर देता हूँ। वैसे साइड की बाउंड्री काफ़ी सारी कंप्लीट हो जाएंगी, क्योंकि इस हाफ वॉल को बनाने में तो खाली जो है दो ही वुड प्लैंक्स लगते हैं और एक सेट में चार वॉल्स बन जाती हैं जब मैं ट्रक को सामने खड़ा कर लूँ।
अभी क्या है, अभी थोड़ी सी कमी प्लैंक्स बचे हैं मतलब यहाँ पे ये one two three four five six छः प्लैंक के अंदर बचे हैं और नौ ये बचे हैं। तो अभी जितना काम कंप्लीट हो पाएगा उतना ही करूँगा और बाकी उसके बाद जो है अभी मैं एक क्या करूँगा, एक को पूरा रेडी कर दूँगा मतलब उसमें जो है फ़ूड ट्रफ भी लगा देंगे वाटर बॉल भी लगा देंगे। बट वैसे फ़ूड ट्रफ और वाटर बॉल्स लगाने के लिए अभी मुझे जो है यहाँ पे ग्रीनरी और विंड मिल भी बनानी पड़ेगी तो वो तो अभी उसका तो फ़ायदा नहीं होगा बट उसको भी मैं कंप्लीट कर लूँगा। बट मैं अभी पहले एक दो काउस को ला के यहाँ पर पहले रख के देखूँगा और कोई इशू अगर लगेगा तो मैं डिज़ाइन में अभी फ़िलहाल चेंज कर दूँगा। बट वैसे मुझे नहीं लगता कोई इशू यहाँ पे होने वाला है बट फिर भी एक cow को रख के देख लेंगे या दो काउस को यहाँ पे रख के देख लेंगे। तो अभी यहाँ के ये वाली वॉल भी कंप्लीट हो गई। और अभी बचा है ये बस लास्ट प्लैंक, इसके बाद प्लैंक ख़त्म हो गया है। तो इसके बाद प्लैंक खरीद के लाने पड़ेंगे और प्लैंक खरीद के लाने के लिए वैसे मुझे जो है और pigs को सेल करना पड़ेगा। और वैसे तो मैं प्लैंक्स और एक जगह रखे हुए हैं मतलब लेक के अंदर जो मैं एक पहले एक रूम टाइप का, केबिन टाइप का बनाने वाला था, जिसमें मैंने बाद में टेस्टिंग की थी कि वहाँ पे पिग वगैरह ज़िंदा रह सकते हैं नहीं रह सकते। तो एक जो मैंने वहाँ फीमेल पिग रखी थी वो ज़िंदा नहीं रह पाई थी, तो उसको बनाए कोई फ़ायदा तो है नहीं वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे मैं कोई ना कोई एनिमल वगैरह तो रख नहीं सकता। तो मैं वहाँ से जो काफ़ी सारे वुड प्लैंक्स हैं, मतलब वहाँ पे एक ट्रेलर भर के वुड प्लैंक्स हैं, वो शायद 200 से भी ज़्यादा सेट हैं वुड प्लैंक के, तो वो वहाँ से उठा के ले आऊँगा। और अभी क्या करता हूँ मैं, अभी एक दो काउस को ला के यहाँ पे रख देता हूँ। तो ये वाला वैसे यहाँ रख सकता हूँ मैं, एक बार cow को ले आता हूँ एक मैं, और एक cow को ला के यहाँ पे रख के देखता हूँ। तो यहाँ से एक cow को ले लेता हूँ और ये खुद ही भाग के आ जाएगी, इसको पता भी नहीं है कि इसको टेस्टिंग के लिए ले जाया जा रहा है। चलो बाहर भाग के आई थी अपने आप, तो खुद ही अपने आप इधर आई है, तो उसको वहाँ पे लेके चलता हूँ। तो आ गई एक cow यहाँ पे, पहली cow इस वाले cow barn की, और वैसे यही अपना प्रॉपर cow barn होने वाला है अभी बनने के बाद ये काफ़ी सही लगेगा। तो अभी इसका गेट लगा देता हूँ। तो ये cow यहाँ पे आ गई और यहाँ पे काफ़ी जगह बची है इस cow को आने के बाद कि यहाँ पे इजीली एक फूड ट्रफ भी बन सकता है और एक वाटर बाउल भी इस साइड को ऐसे बन सकता है, या फिर मैं एक इस साइड वाटर बाउल लगा सकता हूँ, इस साइड फूड ट्रफ लगा सकता हूँ। तो ठीक है, बाकी इस cow को भी रख के देखते हैं। और अभी यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे 20 काउस इजीली होंगी, तो मैं फ़ायदा ये होगा कि यहाँ पे हर cow के लिए सेपरेट सेपरेट सेक्शन होगा। और अगर मैं बाद में चाहूँगा तो मैं एक के अंदर दो दो काउस भी रख सकता हूँ, मतलब अभी 20 की कैपेसिटी है, यहाँ पे 20 ब्लॉक्स हैं, तो बाद में यहाँ पे मैं 40 ब्लॉक्स भी कर सकता हूँ। और अभी मेरा प्लान है कि मैं यहाँ पे जब छत को कवर कर दूँ तो मैं इसके ऊपर ही एक production हाउस बना लूँ cheese वाला, कि जहाँ पे cheese रेडी कर सकें। तो इस पूरे छत को कवर करके और मैं यहाँ पे स्टेयर्स बना दूंगा साइड में, या फिर यहाँ से एक रैंप बना सकता हूँ, जैसे मैंने पहले वाले बहाने बनाया था कि एक रैंप से सीधा ट्रक या गाड़ी ऊपर चढ़ जाएगी। और ऊपर मैं production हाउस बना सकता हूँ जहाँ पे जो है जो cheese वगैरह मैं प्रोड्यूस करूँगा वो सारे वहाँ पे रख सकता हूँ और ट्रक को सीधा ऊपर यहाँ से चढ़ा के सीधा लोड कर सकता हूँ वहीं से ही। तो बाकी अभी पहले मैं इसकी छत को कंप्लीट करूँगा और इसको कंप्लीट करेंगे और फिर देखते हैं कि हम क्या-क्या ऊपर वहाँ पे बना सकते हैं और यहाँ पे कैसे कैसे क्या क्या चेंजेस अभी करने पड़ सकते हैं।
बाकी अभी इस काम को मैं बाद में कंप्लीट करूँगा क्योंकि इसके लिए मुझे अभी प्लैंक्स भी लेके आने पड़ेंगे। ये एक पिग यहाँ पे और चढ़ा हुआ है रैम के ऊपर, ये रहा यहाँ पे। तो ये जो जो बड़े पिग हो चुके हैं बड़े ईजिली रैम पे चढ़ जाते हैं। तो इसको तो मुझे अभी यहाँ से गेट खोल के अंदर करना पड़ेगा। और ये पिग अभी हटने का नाम भी नहीं ले रहा यहाँ से। एक सेकंड, हटेगा या नहीं हटेगा पता, हटेगा नहीं हटेगा? चल अब अंदर चल, अंदर फटाफट अंदर, अब तो जाएगा अंदर। मैंने साइड में चलाई है वैसे, और वैसे भी एक ही एक ही बुलेट बची है इस, एक मिनट एक मिनट, इसको लगा देता हूँ। तो अभी तो ये पिग डर के अंदर चले गए, तो ठीक है, मुझे दोनों पिग को अब मैनुअली अंदर जाना नहीं पड़ा, ये अपने आप ही अंदर चले गए। और अभी देखते हैं इन्होंने क्या गंद मचाई हुई है अंदर। और ये क्या है, ये यहाँ पे है, देखो इन्होंने गंद मचा रखे हैं यहाँ सारे में इन्होंने। और ये कहाँ जाके मरा है यहाँ पे? नहीं तो सो रहा है यहाँ पे। भाई दिन में कौन सोता है? ये पिग दिन में सो रहा है। एक मिनट, मैंने इसके बाहर निकालता हूँ इसको। और निकल जा बाहर यार, निकल जा। ये फंस गया है क्या यहाँ पे? ये मेरे ख्याल से फंस गया है यहाँ पे। अब ये शायद एक वही पिग है जो छोटा था यहाँ पे, वो छोटा पिगलेट था, यहाँ फंसा हुआ था और ये यहीं पे फंसे फंसे बड़ा होता जा रहा है। एक मिनट इसको बेचारे को निकाल देता हूँ मैं, इसको काफ़ी टाइम हो गया। चलो निकला ये। और अभी खाने के लिए साथ वाले से खा लेंगे क्योंकि ये वाला मैंने खोल रखा है। और यहाँ पे एक फूड ट्रफ और वाटर बाउल है यहाँ पे, तो यहाँ से पानी पी लेंगे और यहाँ से खा लेंगे। बाकी मुझे इसका याद है कि ये वाला जो फंसा हुआ था ये छोटा सा पिगलेट था और तब से यहाँ फंसा हुआ था और ये अब तक यहीं फंसे फंसे ही बड़ा हो गया। तो अब भी वैसे काफ़ी सारे छोटे छोटे पिगलेट्स और घूम रहे हैं। तो चलो जो जो बड़े होते रहेंगे उनको मैं सेल करता रहूँगा। और इन्होंने यहाँ पे भी जो है गंद मचा दिया है। और बाद में मैं क्या करूँगा, मतलब बाद में अभी जब हमारा cow barn रेडी हो जाएगा वो सामने वाला, तो मैं सारी काउस को तो वहाँ शिफ्ट कर दूंगा। तो अभी फ़िलहाल इन दो barn में तो pigs रहते हैं और उन दो में cow रहती हैं। बाकी फिर मैं ये बीच की वाली बाउंड्री तोड़ दूंगा तो ये दोनों ही pigs के हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये चारों barn pigs के हो जाएंगे और वो काउस के लिए वहाँ पे सेपरेट barn हो जाएगा। और वहीं पे मैं और वहीं पे ऊपर मैं cheese production का कर लूँगा। और बाकी यहाँ पे अभी हमारे घोड़े यहाँ पे घूम रहे हैं। और एक घोड़ा मैं लास्ट टाइम नया लेके आया था, एक बार ज़रा मैं उस घोड़े को भी जाके देखूँ। और ये छोटे छोटे पिगलेट्स यहाँ पे बाहर निकल के ऐसे दौड़े जा रहे हैं। और यहाँ पे अपने हैं चार घोड़े, एक घोड़ा कहाँ पे है? एक सेकंड, यहाँ पे पांच घोड़े थे लास्ट टाइम, तो ये चार कैसे हैं? एक अंदर चल के देखता हूँ एक बार मैं, क्यों, क्योंकि दो घोड़े तो मर गए थे, सात में से पांच घोड़े बचे थे, जो पांच घोड़े बाहर थे। और एक घोड़ा मैं बाद में नया परचेज करके ले आया था, तो वो वाला घोड़ा मैंने यहाँ पे अंदर रखा हुआ है। तो ये रहा वाला घोड़ा, एक बार इसको लेके चलते हैं।
और ये काफ़ी सही है, ये इसकी मुझे स्टैट्स देखता हूँ मैं। इसकी स्टैट्स में गड़बड़ी हुई थी कि इसकी स्टैट्स जब मैंने इसको परचेज़ किया था फुल दिखा रहा था और बाद में देखा तो ये फुल नहीं थी, ये सेवेंटी परसेंट के आसपास थी। तो अभी वैसे एक घोड़ा अपना गायब हो गया है और ये चार में तो है और एक घोड़ा या तो मैंने अगर ट्रेनिंग के लिए छोड़ा तो ट्रेनिंग के लिए भी अंदर होना चाहिए था, यहाँ से कहाँ गया? तो अभी एक घोड़े को मुझे और ढूंढना पड़ेगा कि वो घोड़ा नहीं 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 नहीं, मेरे को याद आ गया, मेरे को ढूँढने की ज़रूरत नहीं है कि लास्ट टाइम जब मैंने यहाँ पे घोड़ा परचेज किया था अपना, ये वाला कहाँ गया, अभी ये कहाँ गया, ये रहा, इसको बुलाता हूँ एक बार। तो जब ये वाला घोड़ा परचेज किया था तो थोड़ा बैलेंस कम पड़ गया था और बैलेंस कम पड़ गया था तो मेरे को एक घोड़ा वहाँ पे जहाँ मैं ऑक्शन के लिए गया था वहाँ मुझे एक घोड़ा सेल करना पड़ा था। तो उस एक घोड़े को मैंने सेल कर दिया था, तभी मैं इस वाले घोड़े को परचेज कर पाया था। तो इसलिए यहाँ पे चार घोड़े हैं, क्योंकि पाँच में से एक घोड़ा मैंने सेल कर दिया था। तो अभी इस वाले घोड़े को भी फिलहाल मैं यहीं पे छोड़ देता हूँ, क्योंकि इसकी भी ट्रेनिंग करानी है। तो सीटी मार दी, ये अपने आप आ जाएगा अंदर, आ गया अंदर, मैं गेट लगा देता हूँ। चलो ये तो ये तो पाँचों घोड़े यहाँ पे हो गए। और अभी जो है वो वाला जो सामने cow barn है उसका काम कंप्लीट करना है, उसके बाद cows को वहाँ शिफ्ट करना है, उसके बाद ऊपर वहाँ पे cheese factory बनानी है। तो अभी इसके लिए काफ़ी सारा अमाउंट भी लगेगा, तो pigs भी सेल करके आने पड़ेंगे और काफ़ी सारे प्लैंक्स भी लगेंगे। प्लैंक्स तो मैं जाके लेक से उठा लाऊंगा। और बाकी अभी आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।